अभी आप जिन तीन लड़कियों को खंबो के साथ लिपटते हुए देख रहे हो इन तीनों का नाम है एप्रिल, में और जून और ये तीनों काफी पढ़ाकू लड़की है ये तीनों इसी मेहिने 18 साल की हुई है लेकिन पैसों की तंगी होने की वज़े से इने दिन में स्कूल की बढ़ाई और रात में बार में ठुमका लगाना पड़ता है साथी साथ ये लोग बचपन साही हतकंडी और लदकंडीयों की ट्रेनिंग भी कर रही है यानि ये तीनों अपनी जितोड मेहनत से निंजा बनना चाहती है इनके पास काम की कोई कमी नहीं क्योंकि ये लोग मू उठा कर कोई भी काम करने के लिए पहुँच जाती है गुरू टीमबक्टू उन्हें कीमती चीज लाने का काम देते हैं जिसके बद रात में वो तीनों काला हुडी पहन कर मू उठा कर उस कीमती चीज को चुरानी के लिए एक म्यूजियम में पहुँच जाती है और सिक्रीटी गार्ड्स को मारकर उस कीमती चीज जो की एक स्टील का तलवार था उसे लेकर आती है गुरू टीमबक्टू कहते हैं तुम सभी अभी सच में एक निंजा बन चुकी हो और तुमारी कठोरता पईश्या और ट्रेनिंग को देखकर मुझे तुमारे उपर गर्व मैसुस हो रहा है जिसके बाद वो उन तीनों को 200 रुपए वाला स्टील की तलवार देते हैं हम देखते हैं कि वो स्किम्ती तलवार को यानी 1000 रुपए वाले तलवार को एक आदमी को बेच देता है जिसके बाद उन सभी को निंजा बनने के लिए सर्टिफिकेट दे दिया जाता है आगे हम उन तीनों लड़कियों को कच्छी पहन कर फोटो सुट करवाते हुए देखते हैं और हमें पता चलता है कि इनके लिए कोई भी काम छोटा या फिर बड़ा नहीं है और ये लोग सभी काम को पूरी इमानदारी और निष्ठा से करती है जिस वज़े से स्कूल के सभी लड़के यहां तक के घोड़ा गाड़ी प्रिंसिपल भी उनके प्यार में दीवाना है क्लास के खतम होने के बाद एप्रिल जब जा रही थी तब एक लड़का कहता है सुनो मुझे पढ़ाई में थोड़ा हेल्प कर दोगे प्लीज नहीं मुझे थोड़ा काम है पर क्यूं क्लास में तुम्हारी नंबर सबसे ज़्यादा आती है तुम काफी पढ़ाकू लड़की हो और आज रात अगर तुम मेरे घर में आती हो तो मुझे थियोरी के साथ साथ थोड़ा प्रैक्टिकल भी समझा देना जो कहकर वो उसकी टांगो को देखने लगता है हमें पता चलता है कि वो से उसके घर पर बुला कर उसके साथ बाइलोजी प्रैक्टिकल करना चाहता है एप्रिल भी काफी बेशरम थी इसलिए वो भी उसे काफी गंदे गंदे इशारे करती है जिससे उस लड़के का घोड़ा दोडने लगता है दूसरी तरफ हम घोड़ा गाड़ी प्रिंसिपल को देखते हैं जो कि इन सब का मजा लूट रहा था आगे वो तिनों डांसिंग क्लास पहुँचते हैं जहांके ट्रेनर लाल उन्हें चेर लिडर डांसिंग सिखाता है यहां पर हमें पता चलता है कि लाल भी ट्रेनिंग के बहाने उन सब लड़कियों के उपर डोरे डालता है लेकिन वो एक इमानदार लॉन्डिया बाज है इसलिए उन लड़कियों को उससे कोई भी खत्रा नहीं है डांस खतम होने के बाद वो एपरिल को अपने पास बुला कर कहता है हे अगले हपते में मैक्सिको जा रहा हूँ और तुम्हारी एकजाम भी खतम हो रही है तो क्या तुम मेरे साथ चलोगी वहाँ पर हम लोग खाएंगे पिएंगे जुमेंगे नाचेंगे गाएंगे एस करेंगे और क्या जो कहकर वो उसे पकड़ने के लिए जाता है लेकिन तबिवाँ पर मे और जून आकर एप्रिल को अपने साथ लेकर जाती है आगे हम गुरू टिमबक्टू को देखते हैं जो की 80 साल की बुढ़ियों को निंजा बनने के लिए ट्रेनिंग दे रहा था वो एक लड़की को टांगों को और उपर उठाने के लिए कहते हैं जिससे उस लड़की की पूरी की पूरी फट जाती है इसके बद एप्रिल के साथ एक निंजा की फाइट करवाया जाता है यहाँ पर वो आदमी पहले एप्रिल को एक मुका खिलाता है लेकिन एप्रिल भी अपनी ताकत का भरपूर इस्तेमाल करके उसे धूल चटा देती है इसके बाद हम स्ट्रीप पैलेस नाम की एक नाइट क्लब को देखते हैं जहाँ पर एप्रिल मे और जून अपने कपड़े उतार कर खंबो के साथ लिपट लिपट कर ठूंका लगा रही थी तभी वहाँ पर हम एक अंडर वर्ल डॉन बंबोला को देखते हैं जो कि उस क्लब की मालिक गुरू टिमबक्टू से उस क्लब को अच्छी तरीकी से छिनने के लिए आया था गुरू टिमबक्टू कहते हैं तुम्हें मुझ से लड़ने से पहले मेरी निंजा लड़कियों के साथ लड़ना होगा जो कहकर वो अपने साथियों को बुला कर अंडर वर्ल डॉन बंबोला को क्लब से धक्के मार कर बाहर निकाल देता है अब डांस खतम हो जाने के बाद गुरू टिमबक्टू उन्हें उनकी मेहनत की कमाई देते हैं और अगले ही दिन होने वाले नाचना जाने आंगन टेड़ा कॉम्पिटिशन के बारे में भी उन्हें बताते हैं वो कहते हैं उस कॉम्पिटिशन में जो सबसे ज़्यादा कमर लचकाएगा उसे 50,000 डॉलर मिलेगी इसलिए तुम सब जरूर नाचना जाने आंगन टेड़ा कॉम्पिटिशन में अपनी अपनी कमर लचकाना यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो तिनों इसलिए इतनी महनत भरा काम करती है ताकि वो लोग दो-चार पैसे कमा कर एक अच्छी कॉलेज में एडमिसन ले सके खेर वो लोग जब घर जा रही थी तबी कुछ मंत्रियों का बेटा उन्हें रोक लेते हैं उनमें से एक कहता है देखो तुम लोग लोगों को अपनी कच्छी दिखा कर उनका दिर जीत लेती हो मैं मू मांगी कीमत देकर तुम लोगों को मेरे बेडरूम में लेकर जाना चाहता हूँ ताकि मैं तुम तीनों के साथ घोर तपश्या कर सकूँ जिसको सुनते ही वो तीनों भरक जाती है और उन मंत्रियों की बेटे की जम कर धुलाई करती है आगे जब वो तीनों अपने घर पहुँचती है तभी में की मा में के बैग में रंग बिरंगी कच्छी देख लेती है और उसके उपर गुसा हो जाती है वो कहती है तुमने अभी तक उस काम को नहीं छोड़ा नहीं मा और बस कुछ दिन जिसके बाद मेरी एक अच्छी कॉलेज में एड्मिशन हो जाएगी और फिर मैं इस गंदे काम को छोड़ दूँगी अगले दिन वो लोग पेपर दे कर रिलेक्स होने के लिए इस ट्री पैलेस कलब यानि गुरू टिमबक्टू के कलब में जाती है अंदर जाते ही वो लोग देखती है कि किसी ने उनके कलब को पूरी तरीके से तहस नहस कर दिया था और सिकुरिटी गार्ड मैनी को भी बहुत बुरी तरीके से घैल कर दिया था इसलिए जून तुरंट एंबुलन्स को कॉल करती है मैनी कहता है तुम लोग यहां से चले जाओ वरना वो अंडर वाल डॉन तुमे भी नुकसान पहुचाएंगे और वो लोग गुरू टिमबक्टू को अगवा करके लेकर गए हैं जिसक लिए जब उन्हें कुछ भी नहीं बताता तबी वो लोग उसे गाड़ी के डिक्की के उपर लेटा कर उसका पैंट उतारती है और पानी के पाइप को लेकर आती है मैं कहती है मैंने पहले कभी यह नहीं किया इसे पूरा डालना है या आधा जिसमें जून कहती है लगता है इसे पूरे में ही मजाएगा जिसके बाद उसके पिछोंडे पर पानी की पाइप घुसा कर उसकी टंकी फूल किया जाता है इधर वो कहता है रुको रुको ऐसा इन्याई मत करो मेरे साथ मैंने गुरू टिमबक्टु को अगवा नहीं किया है उसे भक्टाई ने किया है जो कहते ही वो लोग उसे बेहुश करके कार के डिक्की में डाल कर अपने सत लेकर जाती है अगले ही दिन जब वो लोग पेपर दे कर टिमबक्टु को बचाने के लिए जा रही थी तब ही डिटेक्टिव हैरिस उन्हें रोकते हैं वो कहते हैं तेरे आँखों से ये मजाल कर द सवालों पर भी वो लोग उन्हें कुछ भी नहीं बताती और वहां से चली जाती है दरसल डिटेक्टिव हैरिस अंडरवल्ड डॉन बंबोला की तलाश में वहां पर आया था खैर वो लोग इंटरनेट पर वेक्टर के बारे में चेक करती है जिसमें उन्हें पता चलता है क कि उसका नाम वेक्टर लजारो है और वो एक जाने माने क्रिमिनल है जो की काला बाजारी करता है यहां पर उन्हें ये भी पता चलता है कि गुरू टिमबक्टू का जो क्लब है वो दरसल उनका नहीं बलकि वेक्टर लजारो के फैमिली का आखरी विरासत है जो की कर्ज में डूबे होने की वज़े से उसे बेचना पड़ा था और अभी वो उसे ही लेने के लिए बाफस आया है और इसलिए उसने गुरू टिमबक्टू को अगवा किया है दूसरी तरफ हम वेक्टर लज़ारो को देखते हैं जोकी गुरू टिमबक्टू के उपर ज्यादती कर रहा था लेकिन गुरू टिमबक्टू उसे कलब देने से इनकार कर देते हैं इधर वो तीनों गुरू टिमबक्टू को बचाने के लिए काला हुडी पहन कर वेक्टर लजारों के सर्विस सेंटर आने लगती है तभी उन्हें हुआ पर कुछ जाईदाद के कागज मिलती है जो कि दर असल उस कलब का ही था उधर वेक्टर जब सहर के बाकी सारे गुंडे मवालियों के साथ बैठ कर मीटिंग कर रहा था तभी वहाँ पर एपरिल में और जून आ जाती है और सभी लोगों के उपर हतकंडियों लतकंडियों को चला कर सभी को धेर कर देती है जिसके बद एप्रिल वेक्टर के गले में 200 रुपे वाला तलवार रखकर उससे पूछती है बता हमारे गुरू टिमबक्टू कहाँ पर है बरना मैं तेरी गर्दन काड़ दूंगी वेक्टर लजारो कहता है अगर तुमने मुझे मार दिया तो तुम्हारे गुरू जी का भी काम तमाम हो जाएगा तो इससे अच्छा है कि तुम मुझे कलब के पेपर दे दो जिसके बदले में मैं तुम्हारे गुरू जी टिमबक्टू को छोड़ दूंगा अब मजबूर हो वेक्टर को वहीं पर छोड़ कर वहां से चली जाती है उनके जाते ही वेक्टर के पास एक औरत आती है जो कि दरसले गीगा निंजा है और यहां पर वेक्टर उसे उन तीनों लग्कियों को जान से मारने का कॉंट्रक्ट देता है इसके बाद अगले ही दिन एप्रिल में औ अंगन टेड़ा कॉंपिटिशन में हिस्सा लेती है और पूरे स्टेज को हिला देती है जिससे वो लोग कॉंपिटिशन को जीत जाती है लेकिन जब वो लोग कपड़े बदलने के लिए जाती है तब यहां पर वेक्टर के गुंडे आकर उन्हें मारने की कोशिश करते हैं दूसरी तरफ हम गुरू टिमबक्टू को देखते हैं जिससे भेक्टर पूछता है क्या तुम्हें सच में उस कलब की एहमियत पता है हाँ उसमें अच्छे पैसे मिलते हैं नहीं ये विरासत है मेरे पिता ने उस कलब को खोला था फिर मैंने उसे चलाया फिर किसमत ने मेरा स लगती है दूसरी तरह वेक्टर ने गुरू टिमबक्टू के मुह पर धपड़ जड़-जड़ कर उसका मुह लाल कर दिया था और यहां पर बोसे मारने के लिए जाता है लेकिन तब तक गुरू टिमबक्टू अपनी निंजा तकनीक से वहां से फ्री हो जाता है और वक्टू 200 रुपए वाला तलवार उठा कर उसके साथ लड़ने लगते हैं जिससे थोड़ी दिर में वो से बेहुश कर देते हैं इसके बाद वो सभी उसे वही परी छोड़ कर वहां से निकल जाते हैं और दोस्तो इसी के साथ ही इस मुवी की कहानी खत्म हो जाती है